मौके के इंतजार में है पश्चिम बंगाल, ये कहना है प्रधानमंत्री का।
जी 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 अंजना बोलिए।
प्रधानमंत्री का कहना है कि सिंडिकेट को चढ़ावा दिए बगैर पश्चिम बंगाल में कोई भी काम नहीं होता है।
जी हाँ बोलिए।
क्या आपको भी भ्रष्टाचार दिखता है ममता बनर्जी के बंगाल में?
देखिए, तरस आती है हमें bjp और bjp के मुखिया और आदरणीय प्रधानमंत्री जी पे कि जो करीब सवा चार साल से सरकार चला रहे हैं, लेकिन अपने सरकार की उपलब्धियों, अपने किए गए वादों, लोकसभा के पार्लियामेंट के अंदर लाए गए अपने बिलों पे, जो योजनाओं पे कभी बहस नहीं करते हैं, कभी उसका जिक्र नहीं करते हैं, कभी ये नहीं कहते हैं कि देश आज ये सुनना चाहता है।
हम्म।
मित्रों देखो, मैंने पंद्रह लाख आपके खाते में डाल दिए ना। मित्रों देखो नौजवानों, मैं आपसे सुनना चाहता हूं, मैंने दो करोड़ नौकरियां हर साल दे दी कि नहीं दे दी? मैंने किसानों को उपज का ढाई गुना कर दिया कि नहीं कर दिया? मैंने गंगा मैया को साफ कर दिया कि नहीं कर दिया?
हाँ भाइयों, सिकंजी से कोका कोला बना लिया।
मैंने काशी को कोयटो बना दिया कि नहीं बना दिया? डॉलर को मैं जमीन पे ले आया कि नहीं लाया?
नहीं नहीं, सिकंजी से कोका कोला बना दिया है अखिलेश भाई,
पेट्रोल का दाम मैंने मैंने एकदम नीचे कर दिया कि नहीं कर दिया?
और बर्गर भी बना दिया है, ढाबे वाले से बर्गर बना दिया है मैंने, सिकंजी से कोका कोला बना दिया है मेरे भाई, चिंता मत करो।
एक्सपोर्ट मैंने बढ़ा दिया कि नहीं बढ़ा दिया? मित्रों, मैं देश से पूछना चाहता हूं, ये भाषा चाह, देखिए पीड़ित व्यक्ति बोला, ये पीड़ित बोला, लल्ला बोला, लल्ला, ये लल्ला बोला क्योंकि पीड़ित है ये, ये सुन नहीं सकता है, क्योंकि यही सुनना देश चाहती है, ये बोल नहीं सकता, ना इनके प्रधानमंत्री बोल सकते हैं, ना प्रधानमंत्री बोल सकते हैं।
ये देखिए अभी थो, इनको थोड़ा सा चूटी काट दो ना तो पूरा एकदम चिल्लाना शुरू कर देते हैं। बोल नहीं सकता है। आप रोज रोज हिंदू पाकिस्तान हिंदू पाकिस्तान करेंगे।
दूसरे को ज्ञान दे रहे थे कि बीच में मत बोलिए, क्यों नहीं?
बोलिए बोलिए सर, आप तो मुस्लिम पार्टी हैं ऐसे ही।
ये वादे थे।
बोलिए सर, मौलाना साहब बोलिए, आप तो ऐसे ही मुस्लिम पार्टी है, बोलिए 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 मौलाना साहब बोलिए,
अरे रुको, खामोश रहो। अरे अरे नवाज शरीफ जेल में गया, जल्दी जाओ। मौलाना तो तुम हो, मौलाना तो तुम हो, आतंकवादियों के आतंकवादियों के प्रेस नोट जारी करने वाले तुम हो।
बोलिए मौलाना साहब बोलिए, आप तो ऐसे ही मुस्लिम पार्टी है, बोलिए बोलिए
मोदी जी को जल्दी किसी और मस्जिद भेजो, मोदी जी को जल्दी किसी और मस्जिद भेजो।
बोलिए बोलिए, हाफिज सही सुन रहा है आपको, जल्दी जल्दी बोलिए।
कब जाने वाले हैं? कब तुम जाली की टोपी पहन के आने वाले हो?
चिंता मत करिए मेरे भाई, गुस्सा मत करो, जल्दी बोलो, फिर उसके बाद सिकंजी वाला कोका कोला भी पीना है हमको।
अरे हाफिज सईद के छोटे भाई जो तुम हो, तुम्हारा प्रेस नोट वो छाप के भेजता है, उस पे नहीं बोलोगे कभी। विरोधी दल के नेताओं को हंसी के पात्रा, हंसी के पात्रा तुम भी हो और अपने प्रधानमंत्री को भी तुम बना रहे हो,
सर अखिलेश प्रताप सिंह जी और
अखिलेश जी कुछ नहीं होने वाला है ऐसे चिल्ला चोट
क्योंकि वादों
sambit patra जी, मैं फिर से
करने से।
पे जिक्र करो,
आप दोनों को एक बार
मौलाना जी विषय पे आ
सरकार जिसकी है
रोक कर ये
जाइए।
जवाबदेही उसकी है।
बोलना चाहती हूं, कोई लल्ला कहता है, कोई मौलाना कहता है, क्या स्तर गिरा लिया है आप लोगों ने अपना?
और एक मिनट और सुनिए anjana om kashyap, और सुनिए। अरे दोनों को क्यों रोक रही हो?
ये बहुत अफसोसनाक है सर, ये बहुत अफसोसनाक है।
दोनों को क्यों रोक रही हो? दोनों को क्यों रोक रही हो anjana om kashyap?
आप दोनों को बोल रही हूं मैं सर, ये लल्ला मौलाना बंद कीजिए, ये लल्ला
दोनों को क्यों रोक रही हो? दोनों को मैंने बीच में बोला क्या तुम्हारी हैसियत है उसको रोकने की?
अरे अंजना जी
और मौलाना
अरे दोनों को क्यों
उनको बोलने दीजिए,
बंद कीजिए।
बोल रही हो? मैंने उसके बीच में बोला था क्या?
अंजना जी बोलने दीजिए, ब्लड प्रेशर नस फट जाएगा उनका, नहीं तो बोलने दो, बोलने दो अंजना जी उनको।
तुम्हारी हैसियत है क्या? सुनो सुनो, पहले मैं मैं मैंने, मैं मैं एक मिनट, मैं बीच में नहीं बोलता हूँ।
किसकी हैसियत किसकी हैसियत पूछ रहे हैं आप?
मैं एक बात और बताऊँ अंजना, अभी मैंने अभी मैंने आपकी दो बात
किसकी हैसियत पूछ रहे हैं आप? हाँ।
बताइए अंजना जी, ये ये सबकी हैसियत गिनने में लगे हुए हैं।
सुने। मैं एक सेकंड, मैंने अभी आपकी हाँ आपकी पूछ रहा हूँ। मैं अभी आपको दो सवाल बताता हूँ। आपने दो शब्द बोला, आपने दो शब्द बोला, दो शब्द यूज़ किया, करेगा और खाएगा पे आपने आपत्ति की कि पीएम के लिए नहीं बोलना चाहिए।
नहीं, आप तो दुर्गा पूजा के खिलाफ ही बोलेंगे, आप तो मुस्लिम पार्टी हैं, आप तो सरस्वती पूजा के खिलाफ ही बोलेंगे, आप तो मुस्लिम पार्टी हैं।
मैं इससे, मैं एक, मैं भी मैं भी मैं भी आपके इस बयान के साथ हूँ।
आप तो स्वाभाविक रूप से नहीं, आप तो स्वाभाविक रूप से रामनवमी के खिलाफ ही बोलेंगे ना, आप तो मुस्लिम पार्टी हैं।
मैं भी अब बीच में कोई डिस्टर्ब कर रहा तो आप समझ लो अंजना, उसको नहीं रोकोगी, क्योंकि वो मालिकान है।
अब शब्दों से बचिए अखिलेश प्रताप सिंह जी।
वो आज तक का मालिकानों को भी प्र, प्रभावित कर सकता है, सत्तारूढ़ दल का है।
आप आप मीडिया वालों का ही की ही हैसियत पूछ रहे हैं, पर यह भी देखिए कि आपकी हैसियत क्या तय हो रही है आपकी भाषा के ज़रिए।
अरे तुम बोलोगे जब निष्पक्ष रहोगी, जब निष्पक्ष नहीं रहोगी तब सुनोगी, जब निष्पक्ष नहीं रहोगी तो सुनोगी।
यह अफसोसनाक है, सब निष्पक्ष है। आपसे लेक्चर की ज़रूरत नहीं है अखिलेश प्रताप सिंह।
अरे जब निष्पक्ष नहीं रहोगी तो सुनोगी।
अखिलेश प्रताप सिंह, आपसे लेक्चर की ज़रूरत नहीं है।
अफसोस ना करे रहो, मुझको तो बोलने नहीं दिया जा रहा है।
हर किसी पर सवाल खड़ा करके आप नहीं बच सकते हैं।
मुझे लेक्चर की ज़रूरत नहीं है, मुझे लेक्चर की ज़रूरत नहीं है, मुझे तो बोलने नहीं दे रहे हो।
मुद्दे पर बोलिए। कोई लल्ला, कोई मौलाना, अपनी हैसियत बताओ।
अरे सवाल क्यों ना खड़ा करूँ, मुझे डिस्टर्ब कर रहा है, बोल क्यों नहीं रहे हो?
क्या तरीका है ये बात करने का?
कभी मना किया उसको?
मैं उनको भी बोल रही हूँ कि वो मौलाना नहीं बोल सकते हैं आपको।
अरे लल्ला, अरे जिस, अरे सुनिए, मैं मेरी बात और होने दो पहले आप।
भाषा देखिए अपनी।
नहीं सुनिए, सुनिए, यहाँ सुनिए। कभी माननीय मोदी जी की भाषा पे गौर किया है? अरे मोदी जी की भाषा देखो, मोदी जी की, या तो
अरे अखिलेश जी शांत हो जाइए, कोई पानी
अखिलेश प्रताप सिंह।
यहाँ आप करेगा और खाएगा, आप आपत्ति कर रहे, मुझे भी आपत्ति है, लेकिन मोदी जी की भाषा पे बोलो, जो कहते हैं कुत्ते से, कुत्ते से राष्ट्रभक्ति सोच, देखो ये कौन बोलता है?
पिलाओ इनको, तबीयत खराब हो जाएगा मेरे भाई का। अरे कोई है वहाँ पे, कोई है तो पानी वानी पिलाओ इनको, तबीयत खराब हो जाएगा मेरे भाई का।
ये हँसी का पात्रा, ये लल्ला बीच में फिर बोला।
अरे भगवान, अखिलेश जी गंदी गंदी बातें कहाँ कॉपी में लिख के लाए हो?
क्यों क्यों बोला? क्योंकि मोदी जी का मुखौटा बेनकाब हो रहा है।
अखिलेश जी, अखिलेश जी आपसे ना हो पाएगा, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ अखिलेश जी, बैठ जाओ, बैठ जाओ, आपसे ना हो पाएगा, आपसे ना हो पाएगा, आप, आप मुस्लिम पार्टी बन गए हो, आपसे ना हो पाएगा, बैठ जाओ, बैठ जाओ अखिलेश जी।
पंद्रह लाख कहाँ मिला? गंगा मैया को तो साफ़ कर बोले थे स्मार्ट सिटी बनाएँगे और बना दिया वेनिस, काशी को वेनिस बना दिया, अब बनारस गोरखपुर को वे, वेनिस बना दिया, और बंबई को वेनिस बना दिया, नागपुर को वेनिस बना दिया।
हिंदू पाकिस्तान, मुस्लिम पार्टी, हिंदू आतंकवाद, आप तो यही सब करेंगे। अं, अंजना जी आप ये बौखलाहट समझ सकती हैं, पूरी तरह से हर स्थान पे हारने के पश्चात congress के प्रवक्ताओं की आज ये हालत हो गई है।
बोला था कि हम ये स्मार्ट सिटी बनाएँगे, और ये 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 जो
चलिए।
congress के प्रवक्ता आज इस प्रकार से अनर्गल बोल रहे हैं, इसका कारण यही है
आतंकवादियों का यारी बीच में बोल रहा है अंजना, जैसे मालिक बोल रहा हो अंजना
चलिए, हमारे
कि आज इनके
चुपचाप सुन रही
दर्शक ये तय कर
पास कोई एजेंडा
है,
चुके होंगे कि कौन
नहीं है।
क्योंकि बीच में बोल नहीं सकती अंजना।
क्या कर रहा है, कौन क्या कह रहा है।
अंजना बोल नहीं, अनर्गल है, अनर्गल है, अनर्गल।
इससे पहले कि इस बहस को आगे लिए चले, शुरुआती दस मिनट में ही sambit patra ने भी गुस्सा दिखा दिया कि bjp आज तक के बहस को छोड़ देगी। अखिलेश प्रताप सिंह ने भी हमारी हैसियत पूछ ली। यह बताता है कि हमारे सवालों में आज भी वो ताकत है कि बौखला जाते हैं नेता, बौखला जाते हैं प्रवक्ता, भूल जाते हैं कि भाषा की मर्यादा बहुत महत्वपूर्ण है। आज ये रिकॉर्डिंग आप दोनों देखिएगा, सोचिएगा कि आपकी भाषा का स्तर इतना नीचे क्यों गिर गया है कि सड़क पर खड़ा व्यक्ति भी बोलता है कि टीवी में बहस में आप लोग ऐसे क्यों चीखते चिल्लाते हैं। पूछता है वो व्यक्ति आपसे कि आप उसके हक की बात नहीं करते हैं।
सिर्फ एक दूसरे पर कटाक्ष के जरिए लोगों में सस्ती लोकप्रियता के लिए एक रेस में शामिल हो चुके हैं और उसी रेस से आपकी हैसियत तय हो रही है। मीडिया की, मीडिया चैनल्स की नहीं हो रही है। होंगे वो लोग जो किसी की बात सुनते होंगे, हम सवाल पूछते हैं और जवाब चाहते हैं। और तमाम पार्टियां आज जिस तरह से बौखला रही हैं और चिल्ला रही हैं चैनल पर, लगता है कुछ अच्छा और सही कर रहे हैं हम।